हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। और इस क्लास में हम ctet july 2023 के लिए सामाजिक विज्ञान SST NCERT filter से दोस्तों आज हम क्लास सेवन्थ की एनसीईआरटी से, तो दोस्तों क्लास सेवन्थ की एनसीईआरटी से ज्योग्राफी का दोस्तों चैप्टर नंबर फोर करने वाले हैं। इससे पहले के तीन चैप्टर हम पिछले क्लास में कर चुके हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास की आज के पहले प्रश्न के साथ। और आज के लिए जो दोस्तों पहला प्रश्न है, प्रश्न नंबर अट्ठारह। तो दोस्तों प्रश्न को शुरू करने से पहले आप सभी एक कॉपी और पेन ले लेंगे और उसमें इस प्रकार से नंबरिंग करेंगे एक दो तीन चार करके, और फिर सही प्रश्न के आगे आप टिक करते जाएंगे कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। और फिर वीडियो के अंत में आप कमेंट करके बताएंगे कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं। और ऐसा करने से दोस्तों आप अपने स्वयं के तैयारी का मूल्यांकन कर सकते हैं और जो पक्ष भी आपका कमज़ोर है उसमें आगे और मेहनत कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास की पहले प्रश्न के साथ। और आज के लिए पहला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर अट्ठारह। इससे पहले के सत्रह प्रश्न हम पिछले क्लास में कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक उन क्लासों को नहीं देखा है तो उनको भी जरूर जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए पहला प्रश्न है, वायुमंडल में कौन सी गैस सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। तो दोस्तों अगर हम बात करते हैं वायुमंडल में नाइट्रोजन कितने परसेंट पाई जाती है दोस्तों? अठहत्तर परसेंट पाई जाती है। और अगर हम बात करें दोस्तों ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन दोस्तों इक्कीस परसेंट पाई जाती है। और बाकी अन्य सभी गैसें दोस्तों कितने? एक परसेंट पाई जाती है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा कि वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? नाइट्रोजन पाई जाती है। तो चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगले प्रश्न को शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे Sarthi Coaching Centre में पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों प्रश्न नंबर उन्नीस है, वायुचक्र के संबंध में सत्य कथन को चुनें। तो दोस्तों कथन ए है कि जब वायु गर्म होती है तो फैलती है और हल्की होकर ऊपर उठती है, ठीक है। और कथन बी है दोस्तों ठंडी वायु सघन, सघन का मतलब घनी होगा दोस्तों, ठीक है, सघन और भारी होती है इसीलिए इसमें नीचे रहने की प्रवृत्ति होती है। और सी है दोस्तों गर्म वायु के ऊपर उठने पर आसपास के क्षेत्र ठंडी वायु रिक्त स्थानों को भरने के लिए वहां आ जाती है। और कथन डी है दोस्तों इस प्रकार वायु चक्र चलता रहता है। तो कथन है ए फर्स्ट, फर्स्ट है दोस्तों ए सत्य, और सेकंड हो जाएगा दोस्तों बी सत्य, और तीसरा हो जाएगा ए और बी दोनों सत्य, और चौथे को दोस्तों हम कर सकते हैं ए बी सी और डी सत्य। तो दोस्तों बताइए कौन सा कथन सत्य होने वाला है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। इसका सही उत्तर हो जाएगा कि ए बी सी डी चारों के चारों कथन क्या है, सत्य है, इसलिए ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। और दोस्तों इन कथन को आप ध्यान से पढ़िए, हो सकता है यहीं से आपको प्रश्न पूछ दिया जाए, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला जो दोस्तों प्रश्न है, प्रश्न नंबर 20, मौसम संबंधित घटनाएं कौन सी परत में होती है? समताप मंडल में, क्षोभ मंडल में या बहिर्मंडल में या मध्य मंडल में? तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर हो जाएगा कि मौसम संबंधित सभी घटनाएं कहाँ होती है? क्षोभ मंडल में होती है। जैसे दोस्तों बादल का बनना, चक्रवात का आना और बारिश का होना, ओलावृष्टि, ठीक है, इस प्रकार की सारी मौसम से संबंधित जितनी भी घटनाएं हैं वो कहाँ होती है? क्षोभ मंडल में होती है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर, और अगला प्रश्न है ओजोन गैस से कौन से मंडल में? तो दोस्तों ओजोन गैस कौन से मंडल में पाई जाती है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और बहिर्मंडल। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा कि ओजोन गैस समताप मंडल में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला जो दोस्तों प्रश्न है, प्रश्न नंबर तेईस बाईस, वायुमंडल की सबसे महत्वपूर्ण परत कौन सी है? तो दोस्तों हमें वायुमंडल की सबसे महत्वपूर्ण परत बतानी है। तो दोस्तों ये क्षोभ हो जाएगा, ठीक है, क्षोभ मंडल, इसको काट ही देते हैं, यहाँ पे लिखते हैं क्षोभ मंडल। तो दोस्तों हमें बताना है कि वायुमंडल की सबसे महत्वपूर्ण परत कौन सी है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल और मध्य मंडल या बाह्य मंडल। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका सही उत्तर हो जाएगा कि वायुमंडल की सबसे महत्वपूर्ण परत कौन सी है? क्षोभ मंडल है। क्यों? क्योंकि दोस्तों जितनी भी मौसम संबंधित घटनाएं होती है तो वो किसमें होती है? क्षोभ मंडल में ही होती है, इसलिए ये वायुमंडल की सबसे महत्वपूर्ण परत है, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर, और अगला जो दोस्तों प्रश्न है प्रश्न नंबर तेईस, वायुमंडल की कौन सी परत में अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड जलकर राख हो जाते हैं? तो दोस्तों ऑप्शन दिए गए हमें मध्य मंडल, समताप मंडल, क्षोभ मंडल, बहिर्मंडल। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा कि मध्य मंडल में अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले जो दोस्तों उल्कापिंड होते हैं वो क्या है, जलकर राख हो जाते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला जो दोस्तों प्रश्न है प्रश्न नंबर 24, और दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये सीटेट में दो से तीन बार पूछा भी गया है। तो दोस्तों प्रश्न है रेडियो संचार के लिए किस परत का उपयोग होता है और पृथ्वी से प्रसारित रेडियो तरंगें इस परत द्वारा पुनः पृथ्वी पर परावर्तित कर दी जाती है, तो परत का नाम बताइए। तो दोस्तों ऐसी कौन सी परत है जिसमें रेडियो तरंगों संचार के लिए क्या होती है, उपयोग में होती है, उपयोग में लाई जाती है। तो ऐसी कौन सी परत है दोस्तों? क्षोभ मंडल है, समताप मंडल है या मध्य मंडल है या बाह्य मंडल है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इसका, इसको दोस्तों हम क्या कर देंगे, डी, ठीक है, डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, बाह्य मंडल, ठीक है।
अगला जो दोस्तों प्रश्न है, प्रश्न नंबर 25, वायुमंडल की कौन सी परत सबसे पतली है? तो दोस्तों हमें वायुमंडल की सबसे पतली परत को पहचानना है कौन सी है और जिसमें हल्की गैसें पाई जाती है। तो दोस्तों ऑप्शन दिया गया है क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, बहिर्मंडल। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों बहिर्मंडल। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला जो दोस्तों प्रश्न है प्रश्न नंबर 26, वायुदाब के संबंध में सत्य कथन चुनें। तो दोस्तों कथन ए है कि वायुमंडल में ऊपर की ओर जाने पर दाब तेजी से गिरने लगता है। तो दोस्तों जैसे जैसे हम वायुमंडल में ऊपर की ओर जाते हैं तो वैसे वैसे वायुदाब तेजी से गिरने लगता है। और कथन बी है समुद्र स्तर पर वायुदाब सर्वाधिक होता है। और कथन सी है वायुदाब सदैव उच्च दाब से। तो दोस्तों इस पर भी प्रश्न पूछा गया, जो कथन सी है ना, इस पर सीटेट में प्रश्न पूछा गया है कि वायुदाब उच्च दाब से निम्न दाब की ओर गमन करता है। तो दोस्तों हमें बताना है कि हमें सत्य कथन की पहचान करनी है वायुदाब के संबंध में। तो कथन फर्स्ट है हमारे पास, ऑप्शन ए है कि एक कथन सत्य है या बी सत्य है या ए और सी सत्य है या ए बी सी तीनों के तीनों कथन सत्य है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर हो जाएगा। ये उपरोक्त तीनों ही कथन क्या है, सत्य हैं। बढ़ते हैं फिर अगले प्रश्न की ओर। अगला जो दोस्तों प्रश्न है ये पवन से संबंधित है। प्रश्न नंबर सत्ताईस, पवन के संबंध में सत्य कथन को चुने। कथन ए है उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को पवन कहते हैं। जो दोस्तों उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु गति कर रही है, इस गति को ही क्या कहते हैं, पवन कहते हैं। और बी कथन है दोस्तों, पवन को मुख्यतः तीन प्रकारों में विभाजित किया जाता है। और कौन-कौन से तीन प्रकार है तो दोस्तों वो हम इस प्रश्न में समझने वाले हैं। ठीक है, तो दोस्तों हमें सत्य कथन की पहचान करनी है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ए और बी कथन दोनों ही सत्य है। तो ऐसा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर तीन है सही उत्तर हो जाएगा, ए बी दोनों सत्य है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला जो दोस्तों प्रश्न है प्रश्न नंबर अट्ठाईस, निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन को चुनें, पहचान करो। ठीक है, तो <clears throat> पवन है दोस्तों तीन प्रकार की होती है, कौन कौन सी? एक होती है स्थायी पवन है, और दूसरी होती है मौसमी पवन है, और तीसरी होती है दोस्तों स्थानीय पवन है। तो आइए समझते हैं इस प्रश्न को। तो स्थायी पवनें कौन सी होती है दोस्तों? व्यापारिक पवनें। स्थायी पवनों को ही दोस्तों क्या व्यापारिक पवनें भी कहा जाता है। तो प्रश्न पूछा जाता है कि व्यापारिक पवनें कौन सी पवनों को कहा जाता है, तो स्थायी पवनों को ही क्या कहा जाता है दोस्तों? व्यापारिक पवनें कहा जाता है। तो व्यापारिक पवनें पश्चिम एवं पूर्वी स्थायी पवनें हैं।
तो दोस्तों जो पश्चिमी और पूर्वी क्या है, ये स्थायी पवनें हैं और ये वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती रहती है। तो दोस्तों स्थायी पवनें या व्यापारिक पवनें क्या है, साल भर में एक निश्चित दिशा में चलती रहती है, ठीक है। और कथन बी है दोस्तों, मौसमी पवनें किसे कहते हैं, ठीक इस प्रकार से प्रश्न आ सकता है। तो मौसमी पवनें कौन सी होती हैं, ये पवनें विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती रहती है। तो दोस्तों उन पवनों को हम क्या कहते हैं, मौसमी पवन कहते हैं, जो ऋतु परिवर्तन के साथ अपनी दिशा भी परिवर्तित कर दें। उदाहरण दे रखा है दोस्तों, जैसे कि भारत की मानसून पवनें क्या होती है, ये भी ऋतु परिवर्तन के साथ क्या कर देती है, अपनी दिशा बदलती है। जैसे दोस्तों आजकल कौन सा ग्रीष्म ऋतु का मौसम है, तो आजकल पवनें क्या समुद्र से स्थल की ओर बह रही है। और शीत ऋतु में दोस्तों ये क्या होती है, शरद ऋतु में, शीत नहीं दोस्तों, शरद ऋतु में ये क्या करती है, स्थल से समुद्र की ओर इनकी दिशा होती है, ठीक है। तो दोस्तों इसे ही क्या कहा जाता है, मौसमी पवनें कहा जाता है, ठीक है। और कथन सी है दोस्तों, स्थानीय पवन है, ये पवन है किसी छोटे क्षेत्र में वर्ष या दिन के किसी विशेष समय में चलती है। तो दोस्तों ये तो या तो ये क्या वर्ष के वर्ष में चलती है और या दिन के किसी विशेष समय में चलती है। तो ऐसी पवनों को क्या कहते हैं दोस्तों, स्थानीय पवन कहते हैं। और उदाहरण है दोस्तों इसका, उदाहरण के लिए स्थल एवं समुद्री समीर, और इसे लू भी कहते हैं। तो दोस्तों स्थानीय पवनों को ही क्या कहते हैं, लू भी कहते हैं, ऐसा कथन सी का मानना है। तो दोस्तों हमें बताना है कि उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है। ऑप्शन दिए गए हमें ए सत्य, बी सत्य, ए और बी सत्य और ए बी सी तीनों सत्य। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर हो जाएगा। उपरोक्त तीनों के तीनों कथन क्या है, सत्य है, इसलिए ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला जो दोस्तों प्रश्न है प्रश्न नंबर उनतीस। तो दोस्तों प्रश्न है वायुमंडल की निम्न परतों में कौन सी बादल विहीन है। तो दोस्तों ऐसी परत बतानी हमने जिसमें बादल बिल्कुल भी नहीं है। क्षोभ मंडल है या समताप मंडल है या मध्य मंडल है या बहिर्मंडल है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों समताप मंडल। तो चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। और अगला जो दोस्तों प्रश्न है प्रश्न नंबर तीस। तो दोस्तों प्रश्न को शुरू करने से पहले ये आज के लिए अंतिम प्रश्न है। और अंतिम प्रश्न को शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे Sarthi Coaching Centre में पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं। हवाई जहाज उड़ाने के लिए वायुमंडल की कौन सी परत आदर्श होती है? समताप मंडल होती है, क्षोभ मंडल होती है, मध्य मंडल होती है या बाह्य मंडल होती है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर हो जाएगा कि वायुमंडल को उड़ान के लिए कौन सी परत आदर्श मानी जाती है, तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए समताप मंडल इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो में पूरा बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं जल्दी ही इस प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में।